चला कौवा एक बार एक कौवे को बड़ा सा पनीर का टुकडा मिला कौवा उसे खाने के लिए एक बड़े से पेड़ की डाल पर जा बैठा तब ही वहाँ एक भूका लॉम्री आ पहुचा पनीर के टुकडे को देख लॉम्री के मुँँ में पानी आ गया उसने सोचा किसी तरह से पनीर का टुकड़ा मुझे मिल जाए उसके दिवाग में एक उपाय आया लॉम्डी ने बड़ी विनम्रता से कहा प्यारे कौवा जी मैंने सुना है आपकी आवाज पड़ी मीथी और सुरीली है क्या आप मुझे एक गाना सुनाएंगे पर कौवा उससे भी ज्यादा चलाक था उसने सावधानी से पनीर को अपने पंजे में दबाया और बोला क्या अब मैं गाओं उसकी चलाकी देख लॉम्डी मू लटकाय वहाँ से चला गया जूटी तारीफ से सावधान रहे